CAA और NRC को लेकर अलिगर मुसलिंग यूनिवर्सिटी में छात्रों का दहना प्रदर्शन लगातार जारी है प्रदर्शनकारी चात्रों का कहना है कि एमई उन्तिजामिया के यूनिवर्सिटी बंद किये जाने के फैसले से चात्रों के पढ़ाई का काफी नुकसान हो रहा है और यूनिवर्सिटी में परिक्षाइदी आगामी 16 जंडरी से शुरू हो रही है जबकि यूनिवर्सिटी तेरे जंडरी से खोलने की बात की जा रही है अलिगर में बीते 15 दिसंबर को CAA और NRC को लेकर AMU 16 और प्लिस के बीज जलब हो गई थी जिसके बात ततकाल प्रभाप से 5 जंडरी तक के लिए यूनिवर्सिटी को बंद करा दिया गया था जिसके बात के लिए कार वस यूनिवर्सिटी को नहीं खोला गया AMU की प्रशासनिक बैठक में फैसला लिया गया कि अब चर्ण बद तरीके से यूनिवस्टी को खोला जाएगा जस्मनो जंबरी को यूनिवस्टी के सभी जूनियर स्कूल एक से लेकर आठ तक के खोले जाने थे लेकिन जिला प्रशासन ने भीसा ठंड के काण 9 और 10 जंबरी के दो दिन के लिए एक से लेकर आठ तक के सभी स्कूलों को बंद करा दिया तो आज भी AMU में कोई भी स्कूल नहीं खुल पाए है CAA को लेकर आज भी छात्रों का धिन्ना पदशन जारी है अगर सुरक्षा विवस्ता की बात की जाए तो सुरक्षा विवस्ता के बिशेस इंतिजाम किये गए है RAF और PSE के साथ भारी मात्रा में सिविल फोर्ट केनात किया गया है तो वहीं बाटा केमन और पलिस वेरिकेटिंग के साथ पलिस 24 घंटे AMU सरकल पर पेनात रहती है पुरे केमपस को बाहर से छाबनी में तब्दिल कर दिया गया है चात्रों की माने तो चात्रों का धन्ना दब तक जारी रहेगा जब तक CAA को बापस नहीं लिया जाता तो वहीं चात्र यूनिवरसिटी बंद किये जाने से खासे परियसान है चात्रों का कहना है कि चात्रों का काफी नुकसान हुआ है और पढ़ाई भी ठीक से नहीं हो पा रही है हलाकि चात्रों ने पढ़ाई जारी रखने के लिए धर्णा परदशन ने इस्थिल पर लाइबरी बना दी है जसमें सभी ज़रुवत की पुष्टके रखी गई है ताकि धर्णे में भाग लेने वाले सभी चात्र चात्रा परिक्षाओं की तयारी पूर्ण कर सके है यूनिवरसिटी में आये हैं तो अब यूनिवरसिटी पूरी बन रहती है तो एक पढ़ाई में काफी ज़ादा मसला हो जाता है यहाँ पे अगर आप बात करोगे यहाँ बहुत सारे बच्चे हर तरह के बच्चे यहाँ परते हैं कि वो लोग यहाँ पे रह रह रहे हैं और फिर वो लोग अलग अलग जगाओं पे रहें और लोग के लिए इतना ज़्यादा पैसा खर्च नहीं कर पा रहे हैं अगर आप पढ़ाई की वो करेंगे तो यहाँ पर हम लोग की जो एक्जाम की डेट एक्टेंड होई तो हम लोग यहाँ पे बैठे वे हैं प्रोटेस्ट पे जो कि इस ताइम हमें क्लासिस बहुना चाहिए है क्योंकि अटैक्स बार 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 होते रहे हैं इसकी मैंसे हमें अपने पढ़ाई छोड़कर यहाँ बैठना पड़ता है तो हम लोग जो यहाँ हैं हम लोग तब तक हैं अभी तक यूनिवर्सिटी जो खुलेगी वो 24 का इन्होंने देट दी है लेट सीब मुझे तो ऐसा लगए कि शायद इन लोग एक्स्टेंट करने तो हम लोग आगे और मसला हो सकता है लेकिन अब तक हमें अच्छे खासा लॉस हो चुका है हमारे ट्रेक्जाम होने चाहिए थे हो चुके हो जाने चाहिए थे वो अब भी तक नहीं हुए है देखी युनिशिटी बन होने का मकसद एक साल बन करते हैं दो साल बन करते हैं तीन साल बन करते हैं हमें चीज सब लगने पड़ा है हमें फर्क ये पड़ा है कि NRC और CA जब तक खतम नहीं हो हम जब तक धरने बैटेंगे हमें पढ़ाई भी हमने छोड़ दी है युनिशिटी में जो भी काम हो रहे हैं सब हमने खतम कर दी है हमें पहले NRC और CA के जो इस सेंट्रल गवर्मेंट ने जो हम लोगों खलाब की शोच का छोड़ा है इसको जब तक खतम नहीं करी हम जब तक बैठेंगे हो रहा है लेकिन इस से बरे नुकसान क्या होगा कि हम जब हिंदोस्तां सी बाहर चलिए गए तो हमरी इसे पढ़ाई से क्या फायदा